हेलो एवरीवन, आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। लेखपाल की भर्ती का जो नोटिफिकेशन आना था वो आज आ गया है और इसमें कितने पद के लिए है, क्या-क्या इस आपके लिए ज़रूरी जानकारी है और कब तक ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि होगी उसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो इसमें देखिए, ऑनलाइन आवेदन शुल्क जो जमा करने की प्रारंभ तिथि है सात एक दो हज़ार बाईस से आवेदन आपके स्टार्ट होंगे, ऑनलाइन होंगे। ऑनलाइन आवेदन जो सबमिट किए जाने की अंतिम तिथि है वो अट्ठाईस एक दो हज़ार बाईस है, मतलब अट्ठाईस फरवरी है। उसके बाद चार, सॉरी, अट्ठाईस जनवरी है इसकी आवेदन की अंतिम तिथि और आवेदन संशोधन की अंतिम तिथि जो दी गई है वो चार दो दो हज़ार बाईस यानी कि चार फरवरी दो हज़ार बाईस तक दी गई है। तो इसमें क्या कहा गया है, टोटल जो पदों की संख्या इसमें बताया गया है आठ हज़ार पचा-, पचासी पद हैं टोटल। आठ हज़ार पचासी पद के लिए ये भर्ती का विज्ञापन इसमें जारी किया गया है। अ, इसमें कहा गया कि उसके पश्चात विलंबतम सात दिवस के अंदर, अ, चार दो दो हज़ार बाईस तक स-, अनिवार्य रूप से कर लिया जाए, मतलब वही संशोधन की जो दिया गया है, संशोधन करने के लिए ऐसा कहा गया है। विज्ञापन संख्या एक परीक्षा दो हज़ार बाईस राजस्व लेखपाल, अ, मुख्य परीक्षा के अंतर्गत है और इसमें जो मैंने आपको बताया कि पद के जो पद दिया गया है आठ हज़ार पचासी पद राजस्व लेखपाल के दिए गए हैं, उसी में एक आध दो और कुछ चयनित अ, चयन किया गया कि दूसरे पद भी रहेंगे। ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना इसमें दी गई है। जो जिन लोगों ने पेट, जिन लोगों ने पेट किया है, पेट का फॉर्म भरा है, उन वही लोग इसको भर पाएंगे। जो लोग पास ऐसा कुछ नहीं दिया गया, इसमें निर्धारित नहीं किया गया कि जिन्होंने इतना परसेंटाइल या इतना नंबर पाया है, ऐसा कुछ नहीं कहा गया। इसमें सीधा सीधा कहा गया कि अभ्यर्थी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के प्रमाणीकरण हेतु दो विकल्प, विकल्प उपलब्ध कराए गए हैं। व्यक्तिगत विवरण के साथ आ, जो पीटी की परीक्षा थी, रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, लिंग, उत्तर प्रदेश के मूल निवास और श्रेणी संबंधी विवरण भरकर आवेदन लॉगिन कर सकता है। ओटीपी के माध्यम से भी अभ्यर्थी लॉगिन कर सकते हैं। मतलब आपको या तो रजिस्ट्रेशन नंबर देना पड़ेगा या तो फिर जो रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर है उसके माध्यम से आप प्राप्त कर सकते हैं, अगर आप उसमें आवेदन किए होंगे तब, नहीं तो आप नहीं फॉर्म फिल कर पाएंगे यदि पीटी एग्ज़ाम का फॉर्म आपने नहीं फिल किया था। तो इसमें आवेदन के लिए इसमें कहा गया इस भाग में लॉगिन करने के उपरांत आपको अपनी व्यक्तिगत सूचना जैसे नाम, पिता, पति का नाम, निवासी श्रेणी, ई डब्ल्यू एस क्षैतिज, जन्म तिथि, लिंग, विवाह, मोबाइल, ईमेल स्वतः ही प्रदर्शित हो जाएंगे। मतलब आपने जो पेट में भरा था वो स्वयं आ जाएंगे, आपको उसमें कुछ करना नहीं होगा। तो आपके लेखपाल का जो विज्ञापन है वो आ गया है, तो आप लोग सात तारीख से इसको फॉर्म फिल कर पाएंगे। अब इसमें हम आगे आवेदन फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं। तो आवेदन फ़ीस सभी से नहीं लिया जा सकता, इसलिए जो लोग पहले फॉर्म फिल करेंगे, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगर सत्ताईस परसेंटाइल वाला या फेल वाला अभ्यर्थी जो बिल्कुल कम नंबर पाया, सत्ताईस नंबर पाने वाला, वो इसमें फॉर्म फिल करे और वो सम्मिलित भी हो, तो ऐसा नहीं है। अगर आप लोगों के इसीलिए ऑनलाइन, केवल ऑनलाइन चार्ज लिया जा रहा है, सभी वर्ग से पच्चीस पच्चीस रुपये लिया जा रहा है और कुछ नहीं लिया जा रहा है। लेकिन आगे इसमें कहा गया है कि यहाँ पे अगर आप देखें, अभ्यर्थियों के लिए ध्यान देने योग्य बात, निर्धारित फीस शुल्क का भुगतान ई चालान के माध्यम से किया जा सकता है, अन्य किसी माध्यम से निर्धारित नहीं किया जा सकता। इसके आगे दिया गया है कि मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा फीस शुल्क का भुगतान केवल मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्ट लिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा ही अलग से किया जाना होगा। मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्ट लिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा फीस शुल्क जैसा किस आयोग शासन द्वारा निर्धारित किया जाए कि भुगतान मुख्य परीक्षा का प्रवेश पत्र डाउनलोड करने से पूर्व आपको देना पड़ेगा। मतलब ये मात्र आपका जो चार्ज है, इंटरनेट चार्ज जो भी होता है, सर्विस चार्ज जो ले रहे हैं पच्चीस रुपये, उसके बाद जब आप प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के पूर्व आपसे लेखपाल की जिनको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उनसे पूरी फीस ली जाएगी लेखपाल की, और किसी से नहीं ली जाएगा। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात कही गई है कि अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कोई आवेदन पत्र अंतिम रूप से सबमिट करने के उपरांत एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट एप्लीकेशन सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एप्लीकेंट डैशबोर्ड पर जाकर पेट रजिस्ट्रेशन के माध्यम से लॉगिन कर अवश्य प्राप्त कर लें। अभ्यर्थियों को अभिलेखों का समीक्षा परीक्षण के समय इस फॉर्म के एक प्रति प्रस्तुत करनी होगी। तो मतलब आप अपना प्रिंट आउट अपने पास ज़रूर से ज़रूर रखिएगा, नहीं तो आपके लिए अगर आपका चयन होता है तो आपके लिए दिक्कत हो जाएगी। संशोधन आप कर सकते हैं, चार फरवरी तक उसमें आपको टाइम दिया गया है। और इसका जो वेतन मान दिया गया है पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड वेतन जो है दो हज़ार रुपये का इसमें है। अट्ठारह से चालीस वर्ष के आयु के लोग इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसमें जो पद दिए गए हैं, पद यहाँ पे आप देख लीजिए, अनारक्षित के लिए तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर पद हैं और अनुसूचित जाति के लिए सोलह सौ नब्बे पद हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ बावन और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो हज़ार एक सौ चौहत्तर पद हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं उनके लिए टोटल सात सौ अट्ठानबे पद यहाँ पर दिए गए हैं। तो टोटल ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ अट्ठानवे पद हैं। टोटल पदों की बात करें तो आठ हज़ार पचासी पद टोटल यहाँ पर दिए गए हैं। तो ये पूरा विज्ञापन है, आप लोग इसको देख सकते हैं। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर इसको अवेलेबल करवा दूंगा या आप जाके इसके UPSSSC के साइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को और कोई जानकारी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसकी जानकारी अवश्य उपलब्ध कराएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।